नमस्कारम दोस्तों, हम बहुत ज्ञान की बातें सुनते हैं, बहुत कथाएं सुनते हैं, रामायण का पाठ करते हैं और आजकल एक फैशन चल गया है कि रामायण का पाठ हम करवाते हैं, ठेका पे दे देते हैं, कोई 24 घंटे में अखंड रामायण का पाठ करके चले जाते हैं और हम समझते हैं कि हमारा काम हो गया। लेकिन दोस्तों, वास्तव में रामचरितमानस हमें क्या शिक्षा देती है, जब हम वो नहीं समझते हैं तो रामचरितमानस हमारे जीवन में परिवर्तन नहीं कर पाती है, वह हमारे जीवन में शांति नहीं ला पाती है। मानस का एक बहुत ही प्रसिद्ध प्रसंग है कैकई का। दशरथ की तीन रानियां हैं और उनमें से एक रानी है कैकई। कैकई राम से बहुत प्रेम करती हैं और राम भी कैकई से बहुत प्रेम करते हैं, लेकिन कैकई जब मंथरा के संपर्क में आती है तो मलिन हो जाती है और जब कैकई मलिन होती है तो जिस परमात्मा को वो अपनी गोदी में खिलाती थी उसी परमात्मा को वो वन में भेज देती है और उसके वियोग में दशरथ प्राण त्याग देते हैं। तो यह प्रसंग हमें हमारे जीवन में क्या शिक्षा देता है, हम इसको समझते हैं। दोस्तों, दशरथ वह व्यक्ति होता है जिसने दसों इंद्रियों को जीत लिया है, लेकिन फिर भी जो व्यक्ति अपनी दसों इंद्रियों को जीत चुका है उसके जीवन से भी परमात्मा चला जाता है। परमात्मा कब चला जाता है? परमात्मा तब चला जाता है जब उसकी कैकई मतलब उसकी चेतना मलिन होती है। जब तक चेतना उसकी अच्छी थी तब तक परमात्मा उसकी गोद में खेलता था, उसके आंगन में खेलता था। लेकिन चित्त की चेतना जब मैली हुई, मैली कैसे हुई? मंथरा के कारण। मतलब ऐसा व्यक्ति जिसने दसों इंद्रियों को जीत लिया है उस व्यक्ति के जीवन से भी परमात्मा चला जाता है यदि उसकी चेतना मैली हो जाती है, यदि उसकी चेतना मनमानी करने लगती है। और जब चेतना मनमानी करती है, मन की बात सुनती है, तो वह मलिन हो जाती है और मलिन होने के कारण वह परमात्मा को जंगल में भेज देती है। मतलब उसके जीवन से परमात्मा चला जाता है। और जब परमात्मा राम जंगल जाता है तो जो हमारी दशरथी वृत्ति थी, दसों इंद्रियों के परे की स्थिति थी, वो नष्ट हो जाती है। दोस्तों, हम अपने जीवन की जो कैकई है उसको भी समझ सकते हैं। कभी-कभी हम बहुत आनंद की स्थिति में होते हैं और जब हम बहुत आनंद की स्थिति में होते हैं तब हकीकत में हमारे भीतर राम होता है, हम राममय होते हैं।
लेकिन जब हम आनंद की स्थिति में बैठे होते हैं तब हमारा मन हमारे सामने तमाम तरीके के आकर्षण पैदा करता है। कभी वह बहुत सुंदर रूप की ओर हमारा ध्यान खींचता है, कभी वह विषयों में, कभी वह वस्तुओं में, कभी वह भोगों में हमें सुख दिखाता है। वह कहता है यहाँ आओ, यहाँ आओ, यहाँ सुख है। और जब यदि हम उस मन की बात को मान लेते हैं तो हमारी जो चेतना है, जो हमारी कैकई है, वो मलिन हो जाती है। चेतना का स्तर गिर जाता है और उस चेतना के गिरने के कारण से हमारी जो इंद्रियातीत अवस्था थी, जो दशरथ वाली हमारी अवस्था थी, वो नष्ट हो जाती है और हम इंद्रियों में फिर से रमण करने लगते हैं। धन्यवाद।